अभी तक तो आपको गाजर खाने से आंखों की रोशनी बढ़ने के बारे में पता होगा, लेकिन आज हम इसी गाजर से अपने दांतों को चमकाने के बारे में जानेंगे। अगर आपके दांत बहुत ही गंदे, मटमैले या भद्दे दिखते हैं तो इस गाजर के उपयोग से वो दांत बिल्कुल दूध जैसा सफ़ेद हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, ABC health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ मैं आयुर्वेदिक और घरेलू इलाज से संबंधित अच्छी अच्छी वीडियोज हमेशा पोस्ट करता रहता हूँ। आइए अब हम जान लेते हैं कि गाजर के उपयोग से हम अपने गंदे पीले दांतों को कैसे सफ़ेद कर सकते हैं, कैसे मोतियों जैसा चमकीला बना सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले गाजर को हम छील लेंगे, फिर उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। फिर क्या करेंगे कि एक बर्तन में एक नींबू का रस निचोड़ कर रख लेंगे। उस नींबू के रस में इन गाजर के छोटे छोटे टुकड़ों को डुबोकर एक एक करके अपने दांतों पर आहिस्ते आहिस्ते रगड़ेंगे। रगड़ने के बाद तीन से पाँच मिनट तक इस जूस को ऐसे ही अपने दांतों पर लगा हुआ छोड़ देंगे। उसके बाद हम साफ पानी से कुल्ला कर लेंगे, अपने दांतों को साफ कर लेंगे। आपको बता दूं कि गाजर में विटामिन ए होता है, जो दांतों की परत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। गाजर दांतों के पीलेपन से छुटकारा दिलाने में और उन्हें साफ करने में काफ़ी मददगार होता है। इस उपाय को सुबह में एक बार रोजाना करें और तब तक करें जब तक कि अच्छा परिणाम ना आ जाए। अगर गाजर के इस टुकड़े से आप रेगुलर अपने दांतों का सफाई करते हैं तो आपके दांत कुछ ही दिनों में बिल्कुल सफ़ेद हो जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि हमारी ये छोटी सी जानकारी आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। अगर आयुर्वेदिक और घरेलू इलाज से संबंधित ऐसा वीडियो देखना आपको पसंद हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।